120 सब्ध प्रति मिनिट इस्टार्ट नहीं होपा रहा है यदि पहले से तालाव में गेट लगे होते तो पानीकठा हो जाता और किसानों को सही बक्त पर सिचाई के लिए पानी मिल जाता महुद्य फसल सीचने के लिए पानी की जरूरत होती है पानी नहीं मिलने के कारण उपज अच्छी नहीं हूपा रही है और किसान को प्रगती पर निर्भर नहना पड़ता है अता मेरा अनुरोध है कि स्टाब डेम बनाते समय ही गेट लगा दिये जाएं तो किसानों को इस समस्या से निजात मिल जाती और किसानों को इस समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा इस टाब डेम में गेट लगने से सासन का जो मूल उद्देश से है उसका पूरा पूरा लाव किसानों को मिल सकेगा उद्देश की भावना के अनुसार काम न होने से किसानों को लाव नहीं मिल रहा है मेरे यहाँ एक और बड़ा तालाव है जो काफी बन चुका है साल भर से निर्मान कार बंद पड़ा हुआ है जो असी प्रतिसत कार साल भर पहले हो चुका था वह बेकार हो रहा है किसानों ने अपने मुखिया को बताया था और सरपंच के माध्यम से इस बात की सिकायत प्राप्त हुई है कि बन विभाग की अनुमती नहीं मिलने के कारण एक तरफ की दीवार नहीं बन पा रही है इस दीवार के कारण जनता को इसका लाब नहीं मिल पा रहा है तथा इससे होने बाली सिचाई भी प्रभावित हो रही है पूर्व में लगाई गई लगबग 20 लाक रुपए की रासी भी बेकार हो रही है मैं उमीद करता हूँ कि सभी समस्याओं का निराकरण सिग्र हो जाएगा उपाद्यक्ष महुदयब मैं आपसे अगला प्रस्थ करूँगा कि मेरे जले के देट खदानों की किस्त कतिपए लोगों की महरवानी और मिली भगत से जमा नहीं की गई है ऐसी लगबग 10 खदाने हो सकती हैं जिनका अनुबंद ही नहीं किया गया इस प्रकार लाखों रुपे की हानी सरकार को पहुचाने का प्रियास किया जा रहा है जिले के खदानों के माध्यम से जो रोयल्टी गिराम पंचायत को प्राप्त होती थी वह नहीं मिल रही है रोयल्टी प्राप्त नहीं होने के सम्मंद में सरपंचो द्वारा सिकायत की गई है जाच और कारवाही नहीं होने के कारण सासन प्रसासन के प्रती खतरनाक रोस ब्याप्त है